So hey what's up guys, welcome back to the channel everyone WCC3 fans के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है क्योंकि WCC3 का अपडेट within 24 hours आने वाला है और वो बीटा अपडेट होने वाला है अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि मैं को officially WCC3 जो आप है World Cricket Championship 3 जो आप है उसका notification आया था और उस notification में लिखा था कि WCC3 बीटा अपडेट कमिंग in 24 hours अब I am very sorry मैं उसका screenshot नहीं ले पाया अगर आपको वो notification आई है तो नीचे comment करके बिल्कुल से बता देना तो सबको समझा जाएगा कि मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ और अगर आपको मेरे पर अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है तो 24 hours तक रुख जाओ 24 गंटे के अनर अनर यहाँ पर अपडेट आने वाला है और मैं भाई जूट नहीं बोल रहा हूँ प्लीज यार मेरी बात मान लो में को official यहाँ पर notification आई थी कमिंग इन 24 hours तो यहाँ पर जो है बीटा अपडेट आने वाला है यानि कि आपको जो 0.1 वर्जन मिल रहा है तो उसका 0.2 हो सकता है यह 0.1.1 हो सकता है जो भी है लेकिन बीटा वर्जन का अपडेट आएगा तो आपको हो सकता है कि कुछ जो मोड से वह अन्लॉक्ड मिल जाए और साथ ही में notification में मैं को यह भी लिखा था कि जो भी आपके unfinished matches है जो भी आप quick play में unfinished matches खेल रहे थे तो वह पूरे complete कर लो क्योंकि जब update आएगा जब आप update करोगे तो सारे जो history है सारे जो matches के records है वो सब clear हो जाएंगे records तो I think clear नहीं होंगे लेकिन जो matches की history है वो clear हो सकती है जो unfinished matches थे तो में को यार यह official update आई है WCC3 का official notification आया था और भाई प्लीज मेरी बात माल लो 24 गंटे रोक जाओ 24 गंटे के अंदर अंदर आपको वो वाली वीडियो भी दे दूँगा क्योंकि में को तो पता है update आने वाला है और में को official notification आई थी अब आपको क्या लगता है यार क्या होने वाला है इस beta update में नीचे comment करके बिल्कुल से बता देना मैं हूँ अर्चे जैन मिलूंगा आप सिक अगली ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तिल देन आपके रिटी एंड अल्वेस कीप स्माइलिंग